असुत है고 पत्य ने पत्य शटअ मैंने तुम्मारे लिए came अूसल पोह बनाया है क्योंकि मैं》 तुम्हारा है एपंपी बटे और सुनो आज में तुम्से ज्गडा नहीं कि अब ये बोलने की जरुवत है क्या यह काय को बोल रही कि जगड़ा नहीं करूँ नहीं, मैं तुम्हारे लिए उसलप ओला के दिया, पती आफिस जाने के लिए तयार हुआ, पती जाने लगा इतने मैं पत्नी बोली सुनो, आफिस से जल्दी आजाना, आज अपन दोनों होटल चलेंगे क्योंकि आज तुम्हार हिपी बट्टे, आपन दोना चलेंगे, पर मैं जगड़ा नहीं करूँ गयो, पती आफिस से जल्दी आ गया, दोनों तयार हुए, पत्नी ने पती से का सुनो, मेरा मन कर रहा है, आज तुम्हारा जनमदी ने कुछ गफ्ट दिया जाए, तुम्हारे पसं से तुम मांग लो आज तुम को चाहिए क्या, आज मैं इतनी प्रसन ओ, जो मांगो के मैं देत데 tasty पति उन्हीं के बोल रहे है, जो मांगो के मैं देतляется तुम्हारा जनमदी ने जो गिफ्ट मांग लो तुम्हें जो चाहिए, पती तैयार हुआ, दोनों निकल नहीं वाले थे, पत्नी ने हाथ पकड़ा पती से का मांगो ना तुमको क्या चाहिए आज तुम्हारा जनम देना जो कि इप्ट मंगोंगे मैं दे तूंगी पती ने देखा आज बड़ी करपा कर रही है आज मांगी लूँ और पती ने उससे हाथ जोड़ कर कहा अगर कुछ देना चाहती है तो तलाग दे दे पत्नी अंदर से जाड़ू उठा के लई मांगे भी तो अब सुबह से नहीं जगड़ी थी अब आउ जगड़ा करने तो मेरा निवेदन केवल आपसे बरत करना है कोई ऐसा बरत अपने जीवन में करो कि आज में जूट नहीं बोलूँगी आज में असत्य नहीं बोलूँगी आज में किसी का दिल नहीं दुखाऊंगी आज में किसी को अपसप्त नहीं कहूंगी आज में किसी से जगड़ा नहीं करूँगी आज में मीठी वानी बोलूँ वहाँ तुमें सुगर है क्या कहां बलड़ पेसर है क्या हाँ तौने का बरत करने की जरूवत नहीं है खूब चरो क्या को बरत मालूम पड़े बरत रुक हो 2020 कथा में बरत रख लिया तीसे ची दिन हस्पिटेल में पड़े रुगया कथा किसको सुनाएंगे इसलिए तुम तो खूब खाओ, पर दुनिया के लोगों के प्राण मत खाओ, अच्छे से, मस्तर, क्यों? किसे? वो एक कौन सब रत होता है जिसमें माता है खटा नहीं खाती, खटा नहीं खाती, कौन सी माता का है? संतोस ही मातागा है न क्या नहीं खाते उसमें खटा नहीं खाते अब खटा खाएगी नहीं पर खटा बोल देगी तो बरत लगेगा क्या अरे बोलो तो सरी नहीं लगेगा ना अब सुवे से खटा नहीं खा रही खटा नहीं खा रही और दिन बर 24 गंटे सास खटा बोल रही तो बरत लगेगा उस बरत का क्या प्रमारण उस बरत की कोई मूलता नहीं खटा बोल दे तो बरत खंडी दे उस बरत की कोई मूलता महाराज बरमदेव का है भगवान शिव ने शुराप दिया केदकी के पुष्प को गव्माता से का ब्रह्मधेव ने कहा इस गाय से पूछो मुझे सिर्व मिला है गव्माता को खड़ा कर कर पूछा भगवान विश्णु ने क्यों गव्माता क्या भगवान का सिर्व शंकर भगवान का मस्तक क्या मिला गवमाता ने कहां एक रोटी के लिए गाय जूट बोल दिये वारत एक रोटी के हां महराज बिलकुल सत्त ब्रह्मा जी ने भगवान संकर का सिर देखा भगवान संकर की अकास बाणी हुई नारायन यह गाय भी जूट बोल रही है ये गाय जुट बोल रही न रहे और गौमाता तुने जुट बोला है मैं तुझे श्राप देता हूँ गौमाता कि तेरा पूरा शरीर पूजा जाएगा पर तेरा मुक आपूज रहेगा और महाराज गाय का पूरा शरीर पूज होता है पर गाय का मुक आपुज होता है आज भी नियम है गाय किसी बरतन में अगर मू लगा देती है तो उस बरतन को साथ दिन तक गंगा जल भरके रखना पड़ता है पाज दिन तक आग में तपाना पड़ता है तीन बार राक से मांजना पड़ता है फिर तीन दिन तक चंदरभागा नदी का पानी उसमें भर कर रखना पड़ता है तब जाकर वो बरतन घर के काम में आता है तो भी भगवान की सेवा में नहीं जाता है अगर उसने मुख लगा दिया तो जूट बो हिंदु धर्म में सारे दान आगे से होते हैं हिंदु धर्म में केवल एक दान होता है गवमाता का दान जो पीछे से होता है गाई की पूँच पकड़ कर किया जाता है आगे से नहीं और गवदान का नियम है गाई की पूँच पकड़ कर दान देने के बाद में जब गवमाता की परिक्रमा होती है तो गाई की परिक्रमा करते हैं, गाई के सामने नहीं जाते हैं, अगर गवदान करने के बाद गाई के सामने अगर चले जाते हैं, तो हमारी साथ पीडी में अगर कोई दान करा हुआ है, तो उसका भी पुन्ने छिंड हो जाता है, इसलिए गवदान करने के बाद गाई की पार नहीं बोला गाए ने जूट दो बार बोला है एक बार शंकर जी के सामने एक बार राम जी के सामने आप लोगों ने परसंग सुना होगा राम लच्मन सीता फालगु नदी के तट पर गये गया नदी पर गये और फालगु नदी के तट पर राम सीता लच्मन तीनो उसी स आए पर दश्रच जी आये, राम सीता इसनान कर रहे थे, गया नदी का तडधा, भगवान की भक्ती में डूब कर इसनान कर रहे है, सीता राम, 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 सीता राम, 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 सीता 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 रा सब्सक्राव गाई है सब्सक्राव गाई है सब्सक्राव गाई है सब्सक्राव गाई है सीता राम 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 सीता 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 राम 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 सीता राम राम सीता राम राम, सीता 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 राम, सीत आतर खड़े हुए राम से बोले राम मुझे पिंड़ दान कर दो नहीं तो मैं नरक चले जाओ पिंड़ दो मुझे राम जी न का पिता जी पिंड़ बनाने के लिए तो अन चाहिए और अन हमारे पास में नहीं हम भिक्षा मांग कर लाएंगे तब आपको लाकर दे देगे आप कल आकर पिंड़ ले कर जाओ ठीक है राम जी बिक्षा के लिए चले गए दोसरे दिन सीता माईया इसनान करने के लिए गई जैसे इसनान करने के लिए गई तो दश्रत जी फिर आगए बहुरानी हमें पिंड़ दे दो सिता जी न न का पिटा जी पिंड तो अन का बनता है अन मेरे पास में नहीं है अगर तुम मुझे पिंड़ आँ करोगी तो मैं नरग चले जाओंगा घर की बहु पिंड़ दे सकती है कि हां दे दे की तुम पिंड़ दो सीता जी ने ब्रहमन देवता को बुला कर कहा पंडी जी आप मंत्र छुडवा दो आप बताओ कि मेरे ससुर को पिंड देना पंडी जी ने का एक काम करो बालू रेत का पिंड बनो फाल्गू नदी की बालू का पिंड बनाया गया बालू रेत का पिंड बनाकर एक पिंड पंडित को दिया दूसरा पिंड गौमाता को दिया तीसरा पिंड फाल्गू नदी को दिया चोथा पिंड दश्रजी को दिया दश्रजी पिंड लेकर चले गए थोड़ी दिरवाद राम जी आ गए राम जी ने कहा सिता ये चावल लो पिंड बनाओ पिता जी को देना है सिता जी ने कहा स्वामी पिंडान तो में ने कर दिया कर दिया ना मानो तो पंडी जी से पूछो पंडी जी से राम जी ने पूछा तो पंडी जी ने कहा महराज सीता जी ने कोई पिंडान नहीं करा जैसे ही पंडी जी जूड बोले सीता जी की आँख में आसु भर गए रोते हुए माजान की बोली रे बिराम्मन तूने पिंडान करवाया और तू जूड बोल रहा है ये ब्रहाम मन दे उता मैं तुझे श्राब देती हूँ तो कितना भी जोड़ लेना हमेसा तिरिया कमी ही पड़ेगी तो जूट बोला सिता जी ने गवमाता से का गवमाता आप तो बोलो कि मैंने पिंडान करा गाये ने राम जी के हाथ में चावल देखकर कर दिया सिता जी ने कोई पिंडान नहीं करा सिता जी ने श्राब दे दिया गवमाता तेरा पुरा शरीर पूजा जाएगा पर तेरा मुखा पूज जमाना जाएगा क्योंकि तु मेरे पती के सामने राम के सामने जुट बोली तो जुट बोली असत गाय दो बार जुट सीता जी ने बाद में फालगू नदी से कहा नदी तू तो बोल तेरे जलमे में ने पिंडान करा फालगू ने सोचा मेरी बालू रेत मुझे में डाल दी कोई पिंडान होता है फालगु ने कह दिया सीता जी ने कोई पिंड़ान नहीं करा सीता जी ने श्राब दे दिया फालगु नदी एक गया नदी में तुझे श्राब देती हूँ जब तक तुझे खोदे नहीं तब तक तुझे में पानी निकले नहीं आप मेंसे कितने लोग हैं जो गया जी गय है गयों गया जी अगर गया जी गय हो गे पूरी फाल्गु नदी पर बालू रेद जमी होती है इतना खोदो तब उसमें पानी निकलता है तब जाकर कोई पिंड़ान कर पाता है फाल्गु को भी इश्राव है सीता जी ने तब दश्रत जी को याद किया दश्रत जी का हाथ निकल कर गया नदी के बीच में आया उस हाथ को राम जी ने छू लिया तो पत्थर कहो गया आज भी अगर गया जी जाते हो तो दश्रत जी का हाथ गया नदी के बीच में जिस पर लोग पिंडान करने के लिए जाए पिंड़ देने के तो गवमाता ने जूड बोला शिब जी के साथ तो जूड बोल रही तुन्हें असत्य कहा तो सत्य नहीं कहा मेरा श्राप है तुझे सारा शरीर गवमाता का पुझा जाएगा प्रमुका पुझे है और माराज आखरी में जब नहीं माने ब्रह्म देओ तब ब्रह्मा जी कराएं यह आकासवानी जूटी है अब ब्रह्मा जी आकासवानी को जूटा ठेरा यह आकासवानी जूटी है और जैसे ही काकाजवाणी जूटी है इतने में भगवान शिव को कुरोध आ गया शंकर भगवान प्रगट हो गए उस शिवलिंग में से और प्रगट होकर भगवान शंकर ने अपने पाउं के नख के अंगूठे के नख को तोड़ा और तोड़ कर फेका फेकते से ही उस नक से काल भेरो प्रगट हो गया भगवान शिव के नक से काल भेरो प्रगट हो गया और काल भेरो प्रगट हुआ भगवान शंकर ने का काल भेरो ये ब्रह्मा जूड बोल रहा है इसका सिर काट दे भगवान, काल भेरावने अपने पाउं की चीटी उंगली के नक को तोड़कर जो फेका फेकते से ब्रह्मा जी का सिर्कट गया सिर्कटा लुड़कते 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 गया तो भी अभी भी ब्रह्मा लुड़कते हुए भी जुट बोल रहा है कि यह आकाज बाणी जुटी है यह आकाज बाणी जुटी है अभी बेज जुट क्यों? क्योंकि सत्य को प्रमान नहीं चीए पर जुट को प्रमान की चीए सत्य को प्रमान बहुत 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 और याद रखो अपनी जिन्दगी में दिन भर में एक बार सरसती अपने मूँ से निकलती है 24 गंटे में एक बार इसलिए कभी भी गलत मत बोला जूत मत बोला सत्य पूर शिवम जूत नहीं कि ब्रह्मा का सिर्लुडगा जहां ब्रह्मा जी का सिर्क अटा ता जहां तक सिर्लुडग कर गया था उस बीच में कर्मनाशा नदी ब्रमाजी के रक्त से प्रगट होगे कौनसी नदी है? जम के बोलो कर्मनाशा कौनसी है? कर्मनाशा पूरे भारत की भुमी पर केवल एक नदी है जिस नदी के घाट पर लिखा हुआ है इसका पानी मत पीना इसका हाथ मत धोना इसमें पूरी दुनिया में किवल एक नदी है जिसमें कुत्ता भी पानी नहीं पीता तो कौनसी नदी है? जम के बोलिये? कर्मनाशा कहां बे रही है? लखनव से इलहाबाद के बीच में है 14 किलो मीटर की श्यू महा पुराण में लिखा है अगर आज के समय में उस नदी को ना पोगे तो वो 24 किलो मीटर की निकले पर श्यू पुराण में 14 किलो मीटर 14 किलो मीटर की नदी पर यूपी गवर्मेंट ने बड़े बोड लगा कर रखे इसमें हाथ ना दोईए इसमें पानी ना पीए इसमें कोई इसनान ना करे एक कर्मनाशा ब्रह्मा जी के रत्त से बनी हुई जूट बोलकर बनी हुई नदी है कर्मनाशा इसलिए पूरे दुनिया में केवल एक नदी है जिस पर पक्छी भी पानी नहीं पीता करास करकर जाता है नाओं में बेटकर भी नहीं जाता क्योंकि अगर कर्मनाशा का जल भी अगर शरीर को छू जाएगा तो कर्मनाशा का नियम है कि कर्मनाशा नदी में अगर कोई हाथ भी डोब दे कर्मनाशा में अगर किसी ने पाओं धोनिया पानी पीलिया है यहाथ का सवर्श भी हो गया तो उसकी साथ पीड़ी में दाड़ा पर दादा 9, अगर कोई शौर्स कराहोिस जते कर्मों का नास हो जाता है कि कार्मों के नास हो जाता है उसक गरमाजी तक है अ बहुत दूर है कि pre bricks Bhagavan Vishnu ने, Bhagavan Shiva कि ष्थुथी करिये, भोले ना, आप कर्पा करिये, यह ब्रह्माजी का सिर्, जो लूडवा ये, ये कटा हुआ सिर् कहां जाएगा, आप कर्पा करिये, ब्रह्माजी को लोगा अपसद काहेंगे, महरायन, आप कर्पा करिये, तब भगवान ने करपा करी, शंकर भगवान चे स्तूति करी, भगवान विश्नु ने नामिस्मन करा भगवान शंकर करा, नामिस्मन करा, भगवान शंकर की स्तूति करा, ओम नमस्षिवाय, ओम नमस्षिवाय, ओम नमस्षिवाय, भगवान शंकर की स्तूति करकर, प्रणाम क क्रफा करिए भगवान संकर ने कहा वह भगवान नरैन से farm JenGAN मांग ख्याते हो वह वान विश्मु कहते है प्रभु एवração कर्दो इन भगवान ब्रह्मा का चछिर कटा है इस पर करपा कर दीजिए भागवान शंकर ने कहा ए नारायन तुमारे केने पर भ्रमा के इस मस्तक से मैं बढ़ का पेड़ बटवरक्ष उत्पन करता हूं कौन सा व्रक्ष उत्पन हुआ कौन सा पेड उत्पन हुआ बढ़ का पेड क्या बोलते हो बढ़ व्रक्ष कौन सा व्रक्ष है बढ़ का पेड उत्पन हुआ भगवान ने कहा भरमदेव तुमारे जूट बोलने वाले इस मुख से ये बड़ का पेड़ उत्पन हुआ है इसलिए इस वटवरक्ष के नीचे केवल शंकर की पूजन हो सकती है पित्रों की पूजन हो सकती है पूरवजों की पूजन हो सकती है वाकी की पूजन इस वटवरक्ष के नीचे नहीं होगी अखंड सुभाग्यवती मातियां माताएं सुभाग्यवताने के लिए मात्र एक दिन इसके नीचे पूजन करने की आएंगी उसको कहते हैं बट सावित